Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इंडियन रेलवे सेक्टर के अंदर बहुत ही वैल्यूएबल एंड दोस्तों बहुत ही यहाँ पर डिमांडेड जो प्रोडक्ट है पूरे रेलवे सेक्टर को ये कंपनी प्रोवाइड करती है। आप सभी से दोस्तों ये स्टॉक छुपा होगा और आपने कहीं पर इसका नाम भी बहुत ज़्यादा नहीं सुना है। खास कर कर जैसे आप जानते हो कुछ पर्टिकुलर स्टॉक रेल विकास निगम, आईआरसीटीसी या यहाँ पर आईआरएफसी, ऐसे कंपनीज आपने बहुत देखे होंगे और नाम सुने भी हैं। बट मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ उसके पास यूनिक बिजनेस का एडवांटेज भी है एंड दोस्तों कंपनी काफ़ी यहाँ पर ग्रोथ वाला बिजनेस कर कर दिखा रही है। तो आप सभी की नज़रें इस कंपनी पर होनी चाहिए। देखिए, खरीदना नहीं खरीदना वो अलग पॉइंट होता है, बट स्टडी करना कंपनीज को और हमें यहाँ पर उनके अंदर से पता चलता है कि वो कंपनी कितने अच्छे और हमें यहाँ पर जो आउटपुट कमा कर देने की क्षमता रखती है वो सब कुछ हम जितना स्टडी करते हैं उससे ही हमें समझ में आता है। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में हो तो ज़रूर यहाँ पर आप कमेंट में बता सकते हो। यहाँ पर हम कंपनी के जो प्रोडक्ट है उसको पहले अंडरस्टैंडिंग करेंगे। देखिए, टेस्टिंग जो मशीन होते हैं वो इस कंपनी के थ्रू यहाँ पर बनाकर बेचे जाते हैं। रेलवे सेक्टर में मेट्रो और बहुत से यहाँ पर खास जो कैटेगरी के दोस्तों मशीनरीज है वो कंपनी बनाकर बेचती है। उसी के साथ टेस्टिंग मशीन भी अवेलेबल है इनके, जो यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। यहाँ पर कंट्रोल पैनल से रिलेटेड, डिस्ट्रीब्यूशन पैनल से रिलेटेड, बैटरी चार्जर से रिलेटेड अल्सो यहाँ पर ये चीज़ें बनाकर बेचते हैं रेलवे सेक्टर को। देखिए यहाँ पर आपके आगे सभी थोड़े इमेजेस वगैरह मैं रखने की कोशिश कर रहा हूँ एंड आप चाहे तो और भी कुछ मैं प्रोडक्ट आपको यहाँ पर बता देता हूँ जिसके अंदर आप सभी को जो कैटेगरीज है वो पता चलेंगे। रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन ये कैटेगरी की यहाँ पर बात होगी। और दोस्तों कोचिंग, जो यहाँ पर कोच होते हैं, कोच के अंदर क्या-क्या प्रोवाइड कंपनी करती है, तो इमरजेंसी जो लाइट्स होते हैं दोस्तों वो कंपनी प्रोवाइड करती है। उसी के साथ जो फ़ैन होते हैं कोच के अंदर आपने ये फ़ैन देखे होंगे, ज़रूर आप जानते हो, आपने ब-, बहुत सा यहाँ पर ट्रैवल किया ही होगा ट्रेन से तो आपको पता है। और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिसके अंदर आप देख सकते हैं। ये जो खास कर कर जो दो जो जॉइन करने का रहता है, जो बोगी को या हम डिब्बे को कह सकते हैं, वो भी एक कंपनी बनाकर बेचती है। एंड बहुत से यहाँ पर जो रेलवे सेक्टर में लगने वाली चीज़ें हैं कंपनी के थ्रू बनाकर बेची जाती है। अब दोस्तों ये तो बात हो गई बिजनेस की। अभी बैलेंस शीट को भी थोड़ा समझना चाहिए। तो हम पहले कंपनी के पास के कैश के बारे में अंडरस्टैंडिंग करते हैं। तो कंपनी के पास दोस्तों यहाँ पर दो सौ, यहाँ पर सॉरी ट्वेंटी थ्री यहाँ पर करोड़ों का कैश है, यानी कि लगभग कह सकते हैं हम कि तेईस करोड़ रुपए का कैश है कंपनी के पास। और ये कैश पहले कुछ भी नहीं था, धीरे धीरे देखिए कंपनी का कैश बढ़ रहा है और कैश बढ़ना, लिक्विडिटी कंपनी के पास रहना, यानी कंपनी का बिजनेस बढ़िया तरीके से रन हो रहा है, ये समझ में आता है। एंड लॉन्ग टर्म का देखेंगे तो मात्र यहाँ पर ढाई करोड़ का कर्जा और दो शॉर्ट टर्म का है, और लॉन्ग टर्म का भी मैं आपको बताता हूँ थोड़ा। यहाँ पर आप देखेंगे तो मात्र लॉन्ग टर्म का दोस्तों जो कर्जा है वो सिर्फ ज़ीरो पॉइंट वन टू करोड़ का, यानी कि लैक्स में देखेंगे तो बारह लाख का ही कर्जा लॉन्ग टर्म में नज़र आएगा। अब यहाँ पर हम दोस्तों कंपनी के जो फंडामेंटल वाले पॉइंट्स होते हैं जैसे कि शेयर होल्डिंग, उसके अंदर देखेंगे तो खुद प्रमोटर के पास सत्तर परसेंट से ज़्यादा स्टेक है और प्रमोटर भी काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, जिनके पास बढ़िया तरीके से स्टेक नज़र आता है। और उसी के साथ डीआईएस जो यहाँ पर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, उनके पास one point six three percent stake है। एंड दोस्तों बाकी का यहाँ पर आपको पब्लिक का स्टेक नज़र आएगा। पब्लिक के शेयर होल्डिंग में आपको इंडियन बड़े निवेशक नज़र आएंगे, जिसके अंदर मुकुल अग्रवाल भी है। एंड दोस्तों यहाँ पर दूसरे भी बड़े जो निवेशक है उन्होंने यहाँ पर एक परसेंट, किसी ने डेढ़ परसेंट अपने अपने हिसाब से कंपनी में निवेश किया है। अब यहाँ पर हमने बैलेंस शीट देख ली और कंपनी की शेयर होल्डिंग भी। अब यहाँ पर हमें ईयरली परफॉर्मेंस को चेक करना चाहिए तो पिछले 2021, 22, 23 और 24 लगातार पिछले चार सालों का ट्रैक रिकॉर्ड सेल्स का देखना क्वार्टरली बेसिस पर, सॉरी ईयरली बेसिस पर पहले हम स्टडी करेंगे और बाद में मैं क्या आपको क्वार्टरली दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे दोस्तों तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, और चाहे तो आप 2019 से भी देखिए 14 करोड़ से 16, फिर यहाँ पर 17 करोड़, फिर 32, फिर उनपचास और अभी सड़सठ करोड़ का। तो ये सेल्स का इम्प्रूवमेंट है। एंड दोस्तों प्रॉफिट अल्सो आप देख सकते हैं कि कंपनी ने प्रॉफिट लगातार यहाँ पर इम्प्रूव किया और आज ऐसा समय है कि कंपनी एक करोड़ जो कमाती थी वो आज तेरह करोड़ कमा रही है। लगातार कंपनी के अंदर ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। एंड आप क्वार्टरली बेसिस पर अल्सो दोस्तों स्टडी कर सकते हैं कि क्वार्टरली जो कंपनी का परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से यहाँ पर हमें ग्रोथ में दिखाई दे रहा है। तो आपको चाहे तो मैं बता देता हूँ क्वार्टरली कंपनी का सेल्स का। इसके अंदर जो ये नोटिस करने वाली बात क्या है कि ये कंपनी के जो रिजल्ट होते हैं वो ईयरली हाफ ईयरली वाले हैं, ये क्वार्टरली नहीं है। कुछ कंपनीज हाफ ईयरली भी रिजल्ट शो करते हैं, क्वार्टरली नहीं शो करते हैं, कुछ क्वार्टरली भी शो करते हैं। ये भी बात यहाँ पर आप याद रख सकते हो। एंड आप यहाँ पर हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका नाम है दोस्तों Concord Control System Limited is a business of electrical machinery for Indian railway. तो आप अंदाज़ा लगाइए कि इसके पास क्या वैल्यू है। और ऐसा नहीं दोस्तों कि कोई छोटे मोटे बिजनेस में है, इसका ओवरऑल बिजनेस बहुत ही शानदार है। और कंपनी रिसर्च डिज़ाइनिंग, स्टैंडर्ड, ऑर्गेनाइजेशन सभी चीज़ें यहाँ पर ये करते हैं जो रेलवे सेक्टर से जुड़ा हुआ है और मैन्युफैक्चरिंग भी कर कर सप्लाई करते हैं। सेवरल इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक जो प्रोडक्ट्स होते हैं या इलेक्ट्रॉनिक से जुड़े हुए मैकेनिकल वगैरह या इलेक्ट्रो मैकेनिकल प्रोडक्ट जो होते हैं, सभी तरीके का यहाँ पर इसके पास बिजनेस है। प्रोडक्ट कैटेगरीज में आप देख सकते हैं बहुत अच्छे और शानदार बिजनेसेस का एडवांटेज कंपनी ले रही है। बैटरी चार्जर से रिलेटेड कंट्रोल पैनल है, टेस्टिंग मशीन है, इमरजेंसी लाइट है, फैन है, आपको दूसरे चीज़ें भी देखने को मिलेंगी जिसका फ़ायदा यहाँ पर इनको मिल रहा है। और आप यहाँ पर दोस्तों खास कर कर इनके क्लाइंट्स देखेंगे तो गवर्नमेंट क्लाइंट्स आपको नज़र आएंगे, जिसके अंदर रेल कोच फैक्ट्री जो है वो इनके क्लाइंट है। इसके अंदर आर वी एन एल है, राइट्स है, बी एच ई एल है, दिल्ली मेट्रो है, रेलवे कॉरपोरेशन है, प्राइवेट में लार्सन एंड टुब्रो है, टाटा प्रोजेक्ट है। ऐसे आपको B C P L railway infra company नज़र आएगी और बहुत से ऐसे कंपनीज आपको इनके ही क्लाइंट नज़र आएंगे। एंड इसने एक कंपनी का स्टेक भी ख़रीदा है जो 26% का। तो इस कंपनी को स्टडी तो आप कर ही सकते हैं दोस्तों, अभी जैसे मैंने चीज़ें बताई। एंड कंपनी का आप यहाँ पर शेयर प्राइस देख सकते हैं कि ये बी एस ई पर लिस्ट।